बैटल टू द हेवंस की पिछले एपिसोड में हमने देखा था शियोयन विन लाइटनिंग पवेलियन के स्क्रोल्स को अलग अलग डायरेक्शन में फेंक देता है। फेटियान जो उसका पीछा कर रहा था कंफ्यूज हो जाता है, लेकिन इसके बाद फेटियान अपनी लाइटनिंग इल्यूजनरी बॉडी को कॉल करता है। फिर हम सब देखते हैं कि लाइटनिंग इल्यूजनरी बॉडी शिवयन तक पहुंचकर शिवयन के ऊपर हमला कर देती है। अब आगे एपिसोड स्टार्ट होती है। मास्टर जुनजी शिवयन को बचाने के लिए बाहर आते हैं, पर इन अटैक के टकराव से जो एनर्जी निकलती है शिवयन उससे दूर उड़ जाता है। मास्टर जुनजी शिवयन के सामने शिवयन को प्रोटेक्ट करने के लिए रेडी हैं। पर दोस्तों ये बात ध्यान रहे कि मास्टर जुनजी ऑलरेडी थोड़ी देर पहले फेटियान से फाइट करके इंजर्ड हो गए थे। यहाँ पर हम फेटियान की इल्यूजनरी बॉडी को देखते हैं जो कि मास्टर जुनजी के अटैक के फोर्स से पीछे हट जाता है, पर खुद को संभाल के कॉन्फिडेंटली कहता है, मैंने तुमसे कहा था कि तुम आज मेरे हाथों से नहीं बच सकते हो, इसीलिए अब भागना बंद करो और मैंने जो कहा है वो बातें मान लो। लेकिन तब शिवयन फेटियान को टोंट मारते हुए कहता है, लगता है तुम्हें सच में विन लाइटनिंग पवेलियन के सीक्रेट स्क्रॉल पर कोई भी इंटरेस्ट नहीं है। फेटियान कहता है, तुम इसके बारे में चिंता मत करो, वो स्क्रॉल हमारे पास आ जाएंगे, पर रही बात तुम्हारी, तुम यहाँ आज हमसे बचकर नहीं भाग सकते हो। पर दोस्तों मास्टर जुनजी फेटियान की इस इल्यूजनरी बॉडी को देखकर समझ जाते हैं कि ये रियल फेटियान नहीं है। शिवयन से कहते हैं, शिवयन इस आदमी की एनर्जी पहले से बहुत ही ज्यादा वीकर लग रही है, मुझे लगता है कि इस बार जो हमारे सामने ये फेटियान है वो लगभग दाओ जोंग के 6 स्टार लेवल पर होगा, पर ऐसा कैसे हो सकता है? तभी शिवयन को स्ट्राइक करता है, हाँ ये हो सकता है क्योंकि ये फेटियान नहीं है, ये फेटियान की लाइटनिंग इल्यूजनरी बॉडी है। शिवयन की बातों को सुनकर फेटियान की इल्यूजनरी बॉडी भी कहने लगती है, लगता है तुम्हें हमारे secret technique lightning illusionary body के बारे में काफी कुछ पता चल गया है। जिसके बाद शिवयन मास्टर जुनजी से कहता है, सीनियर मुझे लगता है हमें इसको जल्द से जल्द निपटाना होगा, क्योंकि अगर ये यहाँ पर है तो जरूर ही फेटियान उन स्क्रोल्स को कलेक्ट करके इसी ओर आ रहा होगा। अगर वो यहाँ पर पहुँच गया तो इन दोनों के रहते हुए हमारा यहाँ से बचकर निकलना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। शिवयन की बात को सुनकर मास्टर जुनजी अपनी एनर्जी एक्टिवेट करते हैं और फिर इस इल्यूजनरी बॉडी को खत्म करने के लिए उसके ऊपर अटैक कर देते हैं। और फिर दोस्तों इन लोगों के बीच में एक बहुत ही ज्यादा भयंकर वाली फाइट स्टार्ट हो जाती है। मास्टर जुनजी की स्ट्रेंथ इस वक्त एक दाओजोंग लेवल के 9 स्टार पर है, वही lightning illusionary body 6 star दाओजोंग लेवल पर है। मास्टर जुनजी इससे ज्यादा पावरफुल है, इसीलिए इल्यूजनरी बॉडी के ऊपर भारी पड़ रहे हैं। पर यहाँ ये इल्यूजनरी बॉडी ज्यादातर एक डिफेंसिव फाइट लड़ रहा है, जिसकी वजह से मास्टर जुनजी इसको ज्यादा इंजर्ड नहीं कर पा रहे हैं। इन दोनों के फाइट से इन दोनों के अटैक के टकराने से ये पूरा जगह लाउड साउंड से भर जाता है। शियोयन दूर खड़ा इन लोगों के फाइट को एनालाइज कर रहा है। शियोयन कह रहा है, इस इल्यूजनरी बॉडी की ताकत पूरी तरह से फेटियान की तरह ही है। तो लाइटनिंग इल्यूजनरी बॉडी अपने रियल बॉडी की स्ट्रेंथ को इस हद तक कॉपी कर सकती है। लाइटनिंग इल्यूजनरी बॉडी इस वक्त 3000 लाइटनिंग टेक्निक मूवमेंट को यूज कर रही है, जो कि एक इलाइट लेवल पर पहुंच चुकी है। मतलब कि फेटियान भी 3000 मूवमेंट के इलाइट लेवल पर है और इसी वजह से इस स्पीड से वो हम लोगों तक बहुत जल्द ही पहुंचने वाला होगा। यहाँ मास्टर जुंजी और इल्यूजनरी बॉडी की फाइट को देख रहा है। फाइट का कोई रिजल्ट नहीं निकल रहा है। यहाँ पर समय के साथ इन लोगों की फाइट और भी ज्यादा अग्रेसिव होती जा रही है, डिस्ट्रक्शन और भी ज्यादा बढ़ता जा रहा है। इल्यूजनरी बॉडी रियल बॉडी नहीं होने की वजह से रियल बॉडी की तरह पेन भी फील नहीं कर रही है और ये डिस्ट्रॉय भी हो गई तो फेट यान का कोई भी नुकसान नहीं होगा। मास्टर जुंजी अपनी पूरी ताकत लगाकर इसको मारने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत ही खतरनाक मूव्स दिखा रहे हैं, इस पर बहुत ही हैवी अटैक्स कर रहे हैं, पर इन सब के बावजूद भी ये लाइटनिंग इल्यूजनरी बॉडी सरवाइव कर जा रहा है। इसीलिए सरवाइव कर जा रहा है क्योंकि लाइटनिंग इल्यूजनरी बॉडी लाइटनिंग से बनी हुई है, जो कि फेट यान के सोल की वजह से चल रही है। इसी वजह से लाइटनिंग एनर्जी का यूज करके ये अपने बॉडी को बार बार रिपेयर कर ले रहा है। पर दोस्तों जब ये इल्यूजनरी बॉडी इस ताकत को इस बार यूज कर रहा था, शिवयन उसको नोटिस करता है, उसके दिमाग में वो आइडिया आता है और फिर मास्टर जुन से कहता है, सीनियर प्लीज आप मुझे अपनी पावर दीजिए, मेरे पास एक आइडिया है, मैं इसको खत्म कर सकता हूँ। मास्टर जुनजी रुक जाते हैं, शिवयन की बात मानते हैं और शिवयन के बॉडी के अंदर एंटर करते हैं। एंटर करते ही शिवयन की पावर में एक्सट्रीम राइज आता है। शियन भी एक दाओजोंग के एट स्टार लेवल पर पहुंच जाता है। पर ये चीज देखकर फेटियान की इल्यूजनरी बॉडी शियन के ऊपर अटैक करने के लिए आती है। शियन ये चीज देखकर फिर अपने हाथों को आगे बढ़ाता है, अपने स्ट्रेंज फ्लेम से फॉलन हार्ट फ्लेम को अलग कर लेता है और बस फॉलन हार्ट फ्लेम की एनर्जी को यूज करते हुए अपनी इस न्यू अटैक को फॉर्म करता है, जिसमें फॉलन हार्ट पाइथन शियन के पीछे एक विकराल रूप लेकर खड़ा हो जाता है। फेटियान की इल्यूजनरी बॉडी फॉलन हार्ट पाइथन को देखकर घबराकर रुक जाता है। एज नोवेल वीडियो में मैंने आपको बताया था कि फॉलन हार्ट फ्लेम की एक स्पेशल क्वालिटी होती है जो कि सोल को बहुत ही बुरी तरह से अफेक्ट पहुंचाती है। इसका इफेक्ट हमने देखा था जब ये fallen heart flame inner courtyard में मेड्यूसा को चोट पहुंचा रहा था। अब शियन अपने फॉलन हार्ट पाइथन से फेटियान की इल्यूजनरी बॉडी के ऊपर अटैक कर देता है। इल्यूजनरी बॉडी अपने अंदर की सोल को प्रोटेक्ट करने के लिए इधर उधर भागने लग रही है। अगर ये पाइथन से टच होगी तो फॉलन हार्ट पाइथन इसकी सोल को डिस्ट्रॉय कर देगा। पर दोस्तों यहाँ पर मल्टीपल पाइथन्स है, जिससे बार बार इधर उधर उछल कर बचना इम्पॉसिबल है। ये देखते हुए फेटियान की इल्यूजनरी बॉडी अपने चारों ओर एक प्रोटेक्टिव बैरियर बनाती है। फुल हार्ट पाइथन पूरा दम लगाकर उस बैरियर के ऊपर अटैक करता है और फिर फुल हार्ट पाइथन की हीट बैरियर के अंदर एंटर करने लगती है। इस हीट से ही हम देखते हैं इल्यूजनरी बॉडी की बॉडी जलने लगती है। इल्यूजनरी बॉडी के अंदर की सोल बहुत ज्यादा कमजोर हो गई है। फेटियान तड़प रहा है, उसके पास और कोई भी ऑप्शन नहीं है। अगर ये पाइथन्स उसके बॉडी से टच हुए तो वो मारा जाएगा। पर सेवियन ये मौका पाकर और भी बहुत सारे पाइथन्स को उसके ऊपर अटैक करने के लिए भेज देता है और तब हम देखते हैं फेटियान की वो बैरियर डिस्ट्रॉय हो जाती है और पूरे के पूरे ये पाइथन इल्यूजनरी बॉडी के अंदर फेटियान की उस सोल को जलाने लगते हैं। ये मंजर बहुत ही ज्यादा खतरनाक था। धीरे धीरे करके फेटियान जलने लगता है। शेयन अपने हाथों को आगे बढ़ाता है, कहता है अब मरो, और फिर फुल हार्ट पाइथन को उस जगह पर ब्लास्ट करता है जिससे इल्यूजनरी बॉडी भी ब्लास्ट हो जाती है। हम लोग फेटियान को देखते हैं जो कि बहुत ही तेजी से जो शेयन की ओर आ रहा था, यहाँ पर इसकी सोल के साथ जो हरकत हुई है इससे इतनी दूर में होने के बावजूद भी ये बहुत ही ज्यादा इंजर्ड हो जाता है। इसके मुंह से खून की उल्टी होने लगती है। फेटियान अब और भी ज्यादा बौखला जाता है, कहने लगता है चाहे आज मेरी जान भी चली जाए पर मैं तुम्हें यहाँ से बच के भागने नहीं दूंगा। पर सीन शिफ्ट होकर हम लोगों को शियोयान को दिखाया जाता है। यहाँ पर दोस्तों जहाँ इल्यूजनरी बॉडी ब्लास्ट हुआ था पूरा एटमॉस्फेयर काम हो जाता है और फिर इल्यूजनरी बॉडी के छोटे छोटे टुकड़े हवा में फ्लोट करते हुए शियोयान के आसपास से गुजरने लगते हैं। शियोयान तब एक पार्ट को अपने हाथों में लेता है, उसको ध्यान से देखने लगता है, पर तभी उस पार्ट से अचानक से एक एनर्जी शियोयान के फोरहेड में एंटर करती है। एनर्जी एंटर करते ही शियोयान के माइंड के अंदर जो स्क्रोल्स की इंफॉर्मेशन थी उसको एक्टिवेट कर देती है। सभी चीजें अब मीनिंग बनाना स्टार्ट करती हैं और फिर इस वर्ल्ड में एक तूफान सा मच जाता है। शियोयान समझने की कोशिश कर रहा है कि यहाँ क्या हो रहा है। तभी वो ऊपर देखता है जो इस टेक्निक के अंदर छोटे छोटे पीसेस मिसिंग थे वो पीसेस अब उस जगह पर अपीयर होने लगते हैं। और फिर दोस्तों शियोयान के सामने एक कंप्लीट टेक्निक का मंत्र आ जाता है। शियोयान बहुत खुश हो जाता है, कहता है वाह मजा आ गया, गलती से मैंने लाइटनिंग इल्यूजनरी बॉडी के उस की को हासिल कर लिया है। फेटियान के सोल के अंदर जो इम्प्रिंट थी वो इस टेक्निक को एक्टिवेट कर दी है, जिससे मैं एक कंप्लीट टेक्निक को पढ़ पा रहा हूँ। अब दोस्तों शियोयान जल्दी से उन सभी टेक्निक को अच्छे से याद कर लेता है, कहता है फेटियान thanks, तुमने मुझे आज एक बहुत ही बढ़िया गिफ्ट दिया, पर कोई बात नहीं, तुमने मेरे साथ जो भी करा है वो मुझे अच्छे से याद रहेगी और फ्यूचर में मैं इसका हिसाब जरूर चुकाऊंगा। कहते हुए शिवयन तेज़ी से वहाँ से भागता है और दोस्तों सीन शिफ्ट हो जाता है। अब ये रात का समय है। शिवयन एक जंगल पे आग जलाकर बैठा हुआ है। शिवयन अपने आप में सोच रहा है, आखिरकार मैंने उस फेटियान से पीछा छुड़ा ही लिया। अब मेरे अंदर ऐसी कोई भी चीज नहीं है जिससे वो मुझे ट्रैक कर सकता है, पर मेरे पास अब एक और मिशन आ गया है। ये legendary technique lightning illusionary body जिसे मैं करीब से देखना चाहता था, आज वो मेरे पास है और अब मुझे इसे सीखना है। मुझे जल्दी कोई अपॉर्चुनिटी ढूंढनी होगी जिसमें मैं इस टेक्निक को प्रैक्टिस करूं और इसको मास्टर कर सकूं। अगर ये टेक्निक मैं सीख जाऊंगा तो फ्यूचर में मैं हॉल ऑफ सोल से जब मिलूंगा ये मेरी बहुत मदद करेगा। जिसके बाद शिवयन ध्यान से सभी चीजों के बारे में सोचने लगता है, जैसा कि सबसे पहले स्क्रोल में क्या क्या इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए थे। इस टेक्निक को सीखने के लिए शिवयन को लाइटनिंग मूवमेंट टेक्निक को सबसे पहले मास्टरी करनी होगी। शिवयन ने देखा था फेटियान के लाइटनिंग मूवमेंट टेक्निक शिवयन से बहुत ज्यादा सुपीरियर थी, इसीलिए फेटियान उतने फास्ट मूवमेंट कर पा रहा था, पर इसके बावजूद भी उसकी इल्यूजनरी बॉडी उसके रियल बॉडी से कमजोर थी। मैं तो अभी इससे बहुत ज्यादा पीछे हूँ। सबसे पहले तो मुझे अपने लाइटनिंग मूवमेंट टेक्निक को स्ट्रॉन्ग बनाना होगा। शिवयन काफी सारी बातें सोच रहा था और इसी बात के साथ बैटल थ्रू द हेवंस का ये एपिसोड इस जगह पर खत्म हो जाता है। नेक्स्ट।